नमस्कार दोस्तों दोस्तों रेलवे आरआरबी एनटीपीसी की एक लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन आई है, जो कि आपको मैंने दो दिन पहले एक वीडियो बनाया था कि जिसमें आपको मैंने बताया था कि रेलवे एनटीपीसी के कुछ छात्रों ने केस, कोर्ट केस कर दिया था। तो दोस्तों, जब उन्होंने कोर्ट केस किया था तो इस कोर्ट केस को क्या कर लिया गया है, केस फाइल हो गया है। तब इन्होंने जस्ट रजिस्टर किया था केस, अब केस को केस फाइल हो गया है। और साथ में मैं आपको ये भी बताने वाला हूँ दोस्तों कि इस कोर्ट केस फाइल होने के बाद जो है क्या होने वाला है, क्या आपका जो रिजल्ट है अप्रैल में जो आने वाला है फर्स्ट वीक में वो हो आएगा कि नहीं आएगा, सब कुछ मैं इस वीडियो में बताने वाला हूँ। आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बताना चाहता हूँ कि अगर आप अनअकैडमी में कोई भी कोर्सेस परचेस करना चाहते हैं, चाहे वो SSC, रेलवे बैंकिंग, किसी का भी परचेस करना चाहते हैं, 20% जो है एक अप्रैल से सभी कोर्सेज का प्राइस बढ़ने वाला है। तो उसके पहले आप कोर्स ले सकते हैं। साथ में आप क्या है कि कोड, आप जो है कोड दोस्तों यूज कर सकते हैं A S two zero two two. Video के डिस्क्रिप्शन में लिंक है अनअकैडमी का, वहाँ आप लिंक क्लिक कर सकते हैं और जितने भी कोर्सेज है फ्री देख सकते हैं और परचेस कर सकते हैं। ये अगर कोड यूज करेंगे तो आपको टेन परसेंट का डिस्काउंट मिल जाएगा। बढ़ते हैं हम अपने दोस्तों, ये इम्पोर्टेंट इन्फॉर्मेशन एनटीपीसी से रिलेटेड है जो कि केस हुआ था। आप C Z government dot in में जाएंगे तो आप जो है इसको यहाँ आप जाएंगे तो आपको ये मिल, मिल जाएगा, केस फाइल जो है वो सारे डिटेल में मिल जाएगा। जैसे केस नंबर जो है, अब केस नंबर भी आ गया है, जो स्टेटस है वो पेंडिंग चल रहा है, मतलब अभी इसकी हियरिंग होगी। प्रेजेंट और नेक्स्ट डेट जो है तीस को होगा दोस्तों, तीस को शायद इसको केस की सुनवाई हो, ठीक है। और साथ में दोस्तों ये तीन लोगों का नाम लिखा हुआ है, संदीप कुमार, नरेंद्र राउत और दीपक सिंह। इन तीनों लोगों ने रेलवे में, रेलवे के लिए केस डाला है, ठीक है। तो आप देख सकते हैं, सारा चीज़ आप देख सकते हैं। केस जो है लगभग, केस जो है लगभग आपका रजिस्टर हो गया है, ठीक है। साथ में आपको और अगर आप आगे बढ़ेंगे तो उसमें देख लिखा है केस is defect free, यहाँ लिखा हुआ है कि केस जो है डिफेक्ट फ्री है, मतलब सारे डॉक्यूमेंट जो हैं सब कुछ है उन लोगों ने एक्सेप्ट किया है, तो ये केस जो है आगे बढ़ेगा, मतलब आगे इसकी सुनवाई होगी। तो क्या ऐसा होगा कि आपका एनटीपीसी का जो एग्ज़ाम है वो डेट नहीं आएगा इस केस के कारण? तो दोस्तों मैं आपको बताने वाला हूँ कि अभी तीस तारीख को हमको इन्फॉर्मेशन पता चलेगा कि क्या आगे होगा। लेकिन मैं आपको एक चीज़ बता दूं, ये कुछ लोगों के कारण से जो जो आपका एनटीपीसी का रिजल्ट है वो बहुत दिनों तक पोस्टपोन नहीं होगा, मतलब अप्रैल फर्स्ट तक आने के बहुत ज़्यादा चांसेस हैं। ऐसा नहीं है कि ये जो ए, क्या कहते हैं केस हो रहा है इसके कारण आपका जो है रिजल्ट जो है एक्सटेंड हो सकता है। चांसेस बहुत कम है, हो सकता है कि तीस को ही जो हो, तीस को फैसला तो आ ही जाएगा कि क्या आगे होगा, लेकिन आपका जो रिजल्ट है फर्स्ट वीक ऑफ अप्रैल में आने के बहुत ज़्यादा चांसेस हैं, ठीक है। इस केस से कुछ प्रॉब्लम होने वाला नहीं है, लेकिन हम इस केस को भी मतलब नज़र हमारी इस केस पर बनी रहेगी कि क्या चीज़ें चल रही हैं। तो दोस्तों ये था इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन एनटीपीसी की तरफ से। एनटीपीसी के लिए इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है। चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें, इसी से रिलेटेड जो भी इन्फॉर्मेशन आएगी मैं आपको देने की कोशिश करूँगा। धन्यवाद।